महाशवरात्री से एक दिन पुर्व 28 फर्वरी की संध्या को शाम 6 बजे श्री लंका के समुद्र टट पर इस्थित चिनमय आश्रम के अनुयाईयों के एक दल ने सूमती और संचालक अधित्य के नेतरत्व में राष्ट्र कवी संगम और विशेश रूप से बाबा सत्य नारायन मौर्य का भावपूर अभिनंदन किया उन्होंने ना केवल अपने अनुयाईयों से भरे सभागार में विधिवत धार्मिक अनुस्ठान संपन किये अपितु बाबा सत्य नारायन मौर्य के उद्धबोधन पूरे व्यक्तत्व को अत्यंत रूची से सुना बाबा सत्य नारायन मौर्य ने धारा प्रवाह अंग्रेजी में व्यक्तत्व देते हुए भर्म के अनेक रहस्यों का उद्गाटन किया तथा भगवान राम का चित्र बना कर सबको मंत्र मुग्द कर दिया उन्हों ने वहाँ उपस्तित सभी बंदों से निवेदन किया कि वे हिंदू संस्कृति की अनुकर्णिय विशेष्टाओं को पूरी आस्था के साथ ना केवल अपनाएं अपितु उनका प्रचार प्रसार करें आयोजन के पश्चाच चिन्मय आश्रम के और से अत्यन्त भव्य भोच का भी आयोजन किया गया यहाँ एक प्रकार से श्री राम वन गमन पत काव्य यात्रा की पुर्व संध्या पर दिया हुआ शुपकामना संदेश था और इसके पश्चाच चल पड़ी यहाँ यात्रा हवाई अड़े की ओर ताकि एक मार्च को श्री लंका से चल कर यहाँ दल रामेश्वरम पहुचे और विधिवत पूजा करके अपने संकल्प को आगे बढ़ाएं स्री लक्षमी विहार फाइसागर रोड अजमेर क्या आप फाइसागर रोड पर नई कॉलोनी में अपना प्लोट लेना चाते हैं तो त्रम संपर करें 77-37-22-6695 हमारे आँ उपलब दें 65 गस से लेकर 180 गस तक के प्लोट से आज ही भुख करें बने अपनी जमीन के स्वैम मालिक अगर आप बना बनाया मकान भी लेना चाते हैं तब भी संपर करें 8302-503428 स्री लक्षमी विहार फाइसागर रोड अजमेर स्री लक्षमी विहार फाइसागर रोड अजमेर क्या आप फाइसागर रोड पर नई कॉलोनी में अपना प्लोट लेना चाते हैं तो त्रम संपर करें 77-37-22-6695 हमारे आँ उपलब दें 65 गस से लेकर 180 गस तक के प्लोट से आज ही भुख करें बने अपनी जमीन के स्वैम मालिक अगर आप बना बनाया मकान भी लेना चाते हैं तब भी संपर करें 8302-503428 स्री लक्षमी विहार फाइसागर रोड अजमेर